हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, मैं अमित चौधरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं himalaya edu hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, आज अपन बात करने वाले हैं Jamia Millia Islamia यूनिवर्सिटी के बारे में, जिसका एक वीडियो हम पहले देख चुके हैं, आप सभी ने देख लिया होगा। उसमें मैंने सीटें बताई थी और भी अधिक जानकारी बताई थी, जामिया मिलिया इस्लामिया की रैंकिंग कौन सी है, जामिया मिलिया इस्लामिया की लाइब्रेरी कैसी है, कैंपस के बारे में पूरा वीडियो बता चुका हूँ। आज अपन मुख्य बात तो यह करेंगे कि जामिया मिलिया इस्लामिया के अंदर जो रजिस्ट्रेशन चल रहे थे वो रजिस्ट्रेशन ब्लॉक कैसे हुए, वो रजिस्ट्रेशन वापस चालू हुए या नहीं हुए, वापस चालू हुए तो क्या प्रोसीजर है, ये सारा कुछ। तो सबसे पहले मैं आपको यही खुशखबरी देना चाहूंगा कि जामिया मिलिया इस्लामिया में CUET के तहत रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो अब है फिर से स्टार्ट हो चुकी है। पिछले दो या तीन दिनों से बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं कर पा रहे थे, हालांकि यह चल रही है बीस फेब से, लेकिन CUET के माध्यम से इन्होंने वापस से नया पोर्टल बनाया है और अब आप लोग आराम से जामिया मिलिया इस्लामिया का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। मैं पूरी प्रोसेस आपको बताऊंगा। उसके अलावा अपन बात करेंगे फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है जामिया मिलिया इस्लामिया में एडमिशन के लिए और कौन से कोर्स की, कौन सी स्ट्रीम की कितनी सीटें हैं। उसके बाद अपन डिटेल से देखेंगे हॉस्टल के बारे में, गर्ल्स हॉस्टल कौन से हैं, बॉयज हॉस्टल कौन से हैं, हॉस्टल की फीस क्या है और कितने सारे हॉस्टल हैं, कैपेसिटी कितनी है। अपन ये भी देखेंगे हॉस्टल में कितने स्टूडेंट्स रह सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अपन देखेंगे कि भाई एक ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखिए एक बार जामिया मिलिया इस्लामिया का। इसमें देखो लिखा हुआ है availability of online admission forms for the courses where test will be conducted by JEE, NATA और CUET। Last date की अगर बात करें अपन तो इसमें बाकायदा लिखा हुआ from February twenty दो हज़ार चौबीस till ten days after the declaration of result by the respective agencies. जब CUET का आपका रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आने के दस दिन तक यह रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन रहेगा, लेकिन आप लोग जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन की जो लिंक है वह आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। पहले आप देख लें एक बार कि प्रोसेस कैसे करनी है आपको। तो सबसे पहले अपन रजिस्ट्रेशन ही जान लेते हैं एक बार, सबसे मुख्य चीज अपने लिए यही रहने वाली है। देखो आपको जो लिंक देंगे उस लिंक से एक पोर्टल खुलेगा, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले अपन ये देखेंगे कि ये जामिया मिलिया जो है यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी का ये एक पेज है। इस पेज के अंदर आपको देखो एडमिशन के सेक्शन के अंदर दिया हुआ है, click here to apply for the programs whose admission test conducted by CUET session दो हज़ार चौबीस और पच्चीस। इसके ऊपर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे आपके सामने यह पेज खुल के आएगा। ठीक है, यह पेज आपके सामने खुलेगा। पहले जब इस पेज के ऊपर आप लोग क्लिक करते थे न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर तो आगे कोई प्रोसेस नहीं होती थी, लेकिन अब यह प्रोसेस होने लगी है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने एक पेज खुलेगा जिसमें आपको अपनी बेसिक डिटेल्स डालनी है, name of applicant, mid name, last name, DOB, gender, father's name, ये सारा कुछ डाल के आप साइन अप कर लोगे, आप अपने पासवर्ड क्रिएट कर लोगे। किसी को कोई भी दिक्कत होती है डिस्क्रिप्शन के अंदर फोन नंबर दिए गए हैं, व्हाट्सएप पे आप स्क्रीनशॉट भेज दोगे कि सर ये समस्या हो रही है हमें। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लोगे, सारी की सारी अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहने के लिए, समय पर अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें। चलो अब अपन देखते हैं आगे। अब अपन बात करते हैं किसकी भाई, अपन बात करेंगे सबसे पहले गर्ल्स हॉस्टल की, ठीक है। सबसे पहले हम गर्ल्स हॉस्टल की बात करेंगे, उसके बाद अपन बॉयज हॉस्टल की भी बात करेंगे। देखो गर्ल्स हॉस्टल में दो कैंपस है, एक कैंपस ए है और एक कैंपस बी है। कैंपस ए के कौन कौन से हॉस्टल हैं और उनमें कितनी कितनी सीटें हैं, कैपेसिटी क्या है, वो सारी सारी चीजें आप लोग देख सकते हो। कैंपस ए के अंदर जो हॉस्टल है वहाँ hostel rooms comprise of three seater, four seater rooms and dormitories for Jamia school residents, ठीक है। ये जामिया स्कूल रेजिडेंट्स के लिए। हॉस्टल का नाम है अरुणा आसफ अली हॉस्टल, बेगम अनीस किदवाई हॉस्टल, ठीक है, बाईअम्मा हॉस्टल, बाईअम्मा हॉस्टल और गेरदा फिलिप्स बोन हॉस्टल, ठीक है। ये हॉस्टल है भाई, ये हॉस्टल अभी भी अंडर मेंटेनेंस है। ये कैपेसिटी है इनकी 62, 255, 385 और 24। अभी अपन कुछ हॉस्टल और देखते हैं। कैंपस बी के हॉस्टल, कैंपस बी के हॉस्टल इनमें थ्री सीटर रूम्स हैं और two seater rooms for specially abled student and dormitories for Jamia school residents, ठीक है। डॉर्मेट्रीज जो है वो किनके लिए हैं भाई, जामिया स्कूल रेजिडेंट्स के लिए हैं। इनमें है भाई एक तो बेगम हजरत महल गर्ल्स हॉस्टल और एक J and K girls hostel. Capacity 422 और कैपेसिटी 700 स्टूडेंट्स की। Some rooms may not be available due to maintenance work. आपके पास पूरी अपडेटेड न्यूज है भाई, अभी वहां पर काम चल रहा है, ठीक है। घर बैठे बैठे ऐसे जान लो आप लोग कि जामिया में भी हॉस्टल का काम चल रहा है, ठीक। जिस बच्चे के अच्छे मार्क्स आ रहे हैं सीयूईटी में आपको हॉस्टल आराम से मिल जाएगा। मैं आपके सामने कुछ हॉस्टल की तस्वीरें लेके आया हूं ताकि आप वहीं से अपने घर बैठे बैठे ऑनलाइन आराम से देख सकें। आप हॉस्टल के नज़ारे ले सकते हैं कि कैसी बिल्डिंग है हॉस्टल की, किस प्रकार के रूम्स हैं, है ना। तो देखिए आप सबसे पहले अपन देखते हैं जीपी हॉस्टल। ये देखो भाई, ये आउटलुक है, बाहर की साइड से अपन देखते हैं तो ऐसा दिखता है। आगे अपन देखते हैं second Begum Anis Kidwai hostel, Aruna Asaf Ali hostel. ये सारे के सारे हॉस्टल जो हैं ये Jamia Millia Islamia यूनिवर्सिटी के हैं जो दिल्ली के अंदर स्थित है, ठीक है। ये देखो भाई मैस, ये कैंटीन है यहाँ पे। बेगम हजरत महल गर्ल्स हॉस्टल, बेगम हजरत महल।
चलो अब भाई क्राइटेरिया देखते हैं, एलिजिबिलिटी क्या है गर्ल्स हॉस्टल में एडमिशन की, ठीक। तो आप सभी के सामने अभी मार्क्स इन क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन 45% और बिलो 55% जिसके होंगे उसको 10 पॉइंट्स मिलेंगे। फिर 55% और बिलो 65% होंगे, मतलब 55% से 65% के बीच में जिनके होंगे उनको 15 नंबर मिलेंगे, 65 से और 75 के बीच में जिनके मार्क्स होंगे उनको 25 मिलेंगे, 75% और उससे ज्यादा जिनके मार्क्स होंगे उनको मिलेंगे 40 मार्क्स, ठीक है। कितने में से मिल रहे हैं भैया? 40 में से। फिर नंबर 2 पे बात करें distance of origin in kilometres NCR as defined applicant of north east Jammu Kashmir and Andaman Nicobar island, ठीक है। अप टू 1200 किलोमीटर और अबव 1200 किलोमीटर, ठीक है। अप टू 1200 किलोमीटर है तो 7 मार्क्स मिलेंगे और अबव 1200 किलोमीटर है तो पूरे 10 मार्क्स मिलते हैं। कितने में से? 10 में से। फिर देखेंगे अपन seniority in university excluding school seniority, ठीक है। एक साल की सीनियरिटी है 5 नंबर, 2 की है 7 नंबर, 3 साल और 3 से ज्यादा किया तो 10 में से 10 नंबर। ये सारी की सारी डिटेल्स हैं। पूरे टोटल पॉइंट होते हैं भाई 100। अब 100 पॉइंट्स में से आपके कितने पॉइंट्स आप बना पाते हो, ये गर्ल्स हॉस्टल के लिए एलिजिबिलिटी है हॉस्टल में एडमिशन की, ठीक है। बाकी किसी को कोई भी क्वेरी होती है तो आप लोग कमेंट के अंदर पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में मैसेज करके। बाकी आप सभी लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़, जुड़े रहेंगे भाई। जो अभी तक टेलीग्राम चैनल को चैनल पे नहीं पहुंचे हैं वो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक दी हुई है, आप टेलीग्राम चैनल पे जरूर आ जाएंगे। चलो आगे अपन देखते हैं। अब बात करते हैं अपन गर्ल्स हॉस्टल की फीस की बात करते हैं, ठीक। तो एडमिशन फीस देखो भाई, न्यू अलॉटमेंट हो आप लोग तीन सौ रुपए, हॉस्टल मेंटेनेंस फीस तीन हजार रुपए, हॉस्टल सर्विसेज के चार हजार, कॉमन रूम पांच सौ, डेवलपमेंट के पांच सौ रुपए, किचन मेंटेनेंस क्रॉकरी यूटेंसिल के हजार रुपए, hostel function sports magazine student welfare fund के आपको पांच सौ रुपए देने होते हैं एक बार। हॉस्टल आइडेंटिटी कार्ड बनता है आपका पचास रुपए में, रूम का रेंट रहेगा आपका एक हजार रुपए, इलेक्ट्रिसिटी वाटर चार्जेस आपको दो हजार रुपए देने हैं, कॉशन मनी जो रिफंडेबल रहता है पांच सौ रुपए, और मेस कॉशन मनी भी आपके लिए रिफंडेबल रहेगा कितने रुपए, दो हजार रुपए। इस प्रकार से टोटल चार्जेस आते हैं भाई पंद्रह हजार तीन सौ पचास रुपए। तो new allotment annual charges hostel charges एक साल का चार्ज पंद्रह हजार तीन सौ पचास। कमेंट करके बताओगे भाई हॉस्टल का चार्ज कम है कि ज्यादा है जामिया मिलिया इस्लामिया का, ठीक। डीयू के हॉस्टल्स की जानकारी मैं आप सभी को दे ही चुका हूं, और आज अपन बात कर रहे हैं जामिया मिलिया इस्लामिया के। बाकी आपको किसी भी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल की कोई भी जानकारी चाहिए हो, कोई भी आपके अंदर क्वेश्चन हो, कोई क्यूरोसिटी हो, तो आप लोग एक बार कमेंट जरूर कर देंगे ताकि हमारी टीम देख ले कमेंट आपका और उसके ऊपर रिसर्च अपनी शुरू कर दे। चलो ठीक है। फिर नीचे भाई कुछ NRI students will pay one thousand USD dollar as annual hostel charges. भाई इनकी फीस तो भयंकर है एनआरआई स्टूडेंट्स की, है ना। अपने देखें एनुअल चार्जेस गर्ल्स के लिए सिर्फ पंद्रह हजार तीन सौ पचास रुपए हैं। चलो आगे देखते हैं अपन।
अब भाई ये बॉयज हॉस्टल के नाम है, ठीक है। इनमें दो प्रकार के हॉल हैं, एक तो M M A Johar hall, इसके अंदर जो हॉस्टल है ये हॉस्टल के नाम है Rahman Khan hostel, B R Ambedkar hostel, Khwaja hostel और डॉर्मेट्री सीट्स। इनकी ये कैपेसिटी है 360 सीटें, 330 सीटें, 270 सीटें और डॉर्मेट्री के अंदर 20 सीटें। टोटल सीटें हैं भाई 980। इस हॉल के अंदर टोटल सीटें कितनी है? 980, ठीक है। इस हॉल का अर्थ ये नहीं है कि कोई बड़ा सा एक हॉल बना रखा है, एक कैंपस के अंदर एक एरिया है, उस एरिया का नाम है जौहर हॉल, ठीक। उस एरिया के अंदर जो जो हॉस्टल स्थित हैं, ये वो चार हॉस्टल हैं, ये चार बिल्डिंग्स हैं, आप इनके नाम देख लीजिए, ठीक। इसके बाद में अपन दूसरे हॉल की बात बात करते हैं और दूसरे का नाम है डॉक्टर जाकिर हुसैन हॉल, ठीक। इसमें हॉस्टल कैपेसिटी देख लीजिए आप, हॉस्टल के नाम देख लीजिए, इकबाल हॉस्टल, केलट हॉस्टल, ठीक है, Rahman Kidwai hostel, Sindhi hostel, new boys hostel to be named और डॉर्मेट्री सीट, ठीक है। ये हॉस्टल अभी नया ही बना है भाई, इसका भी नाम आना बाकी है। और ये इनकी सीटें हैं पैंतीस, तीन सौ पचास और टोटल सीटें हैं भाई बारह सौ चालीस। तो इस हॉल में कितनी है टोटल सीटें? बारह सौ चालीस सीट्स। चलो आगे अपन बात करते हैं। अब बात करते हैं अपन फीस की बात करते हैं, ठीक है। तो जामिया का ये ऑफिशियल फीस चार्ट है भाई, आप लोग देख सकते हो। हॉस्टल एडमिशन कमेटी का है। एडमिशन फीस वही तीन सौ रुपये, हॉस्टल मेंटेनेंस पंद्रह सौ, दो हजार, ढाई सौ, ढाई सौ, पाँच सौ, पाँच सौ पचास, पाँच सौ, हजार, पाँच सौ, दो हजार, ये दोनों तो भाई रिफंडेबल होते हैं, ठीक है। तो भाई कितने चार्जेस हो गए ओनली वन सेमेस्टर के? हॉस्टल चार्ज एक सेमेस्टर के कितने हैं भाई? तिरानवे सौ पचास रुपए पर सेमेस्टर, ठीक है। ये बॉयज हॉस्टल की बात कर रहा हूं मैं, गर्ल्स हॉस्टल की आप सभी को बता चुका हूं। तिरानवे सौ पचास रुपए एक सेमेस्टर की आपकी हॉस्टल की फीस रहेगी। इसके अलावा मेस चार्जेस जो हैं आपके बावन सौ रुपए आपका मेस का चार्ज रहेगा, ठीक। इसी प्रकार टोटल आपकी फीस बन जाती है हॉस्टल की चौदह हजार पांच सौ पचास रुपए पर सेमेस्टर। चलो अब अपन बात करेंगे कि जामिया मिलिया इस्लामिया के अंदर कौन कौन से कोर्सेज हैं, उन कोर्सेज की कितनी सीटें हैं, कट ऑफ कितनी जाएगी और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कौन कौन से हैं, ठीक। तो ये सारी चीजें अपन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि ये ये प्रोग्राम कोर्सेज हैं और CUET के अंदर आपको ये ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए। एक बार फिर से आप लोग देख लीजिए। जैसे बात करें अपन honours in Turkish language and literature, तो इसके लिए जीटी देना अनिवार्य है, जनरल टेस्ट वाला पेपर। सीटें इसकी तीस है, ढाई सौ में से जिस बच्चे के एक सौ साठ प्लस नंबर हैं वो आराम से इस कोर्स के अंदर अपना एडमिशन ले सकता है। उसी प्रकार संस्कृत की बात करें, संस्कृत की कट ऑफ थोड़ी सी हाई रहती है भाई, तो एक सौ अस्सी प्लस जिस बच्चे के जीटी वाले पेपर में मार्क्स हैं वो इसमें एडमिशन ले सकता है। सारा कुछ आप देख सकते हो। बाकी अगर अपन थोड़ा साइंस की तरफ जाएं तो बायोलॉजी में देखें अपन, चालीस सीटें हैं और 180 प्लस 200 नंबर का आपका डोमेन का पेपर होता है, 180 प्लस जामिया मिलिया इस्लामिया की कट ऑफ रहने वाली है। और यह कट ऑफ मैं बात कर रहा हूं जनरल कैटेगरी की, ठीक है, ये जनरल कैटेगरी की कट ऑफ है। आप लोग जिस भी कैटेगरी से आप ओबीसी से हैं तो इनमें दो दो तीन तीन नंबर प्रत्येक कोर्स के अंदर आप लोग कम कर लेना। एस सी एस टी से हैं तो पांच पांच सात सात नंबर और कम कर लेना। अगर आप ईडब्ल्यू एस से हैं तो आपको लगभग ओबीसी के समान ही अपने मार्क्स मानने होंगे, ठीक। पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट जो है वो अपनी कट ऑफ को और भी कम कर सकते हैं। ये मैंने जनरल की बताई है, आपने हमेशा यह चीज देखी है कि जनरल की कट ऑफ सबसे हाई, फिर थोड़ी लो होती है, फिर ओबीसी की, फिर उसके बाद एस सी एस टी, इस प्रकार से कट ऑफ चलती है। ओके, तो ये था अपना आज का वीडियो। इसके अंदर मैंने आपको सारी डिटेल बता दी है। किसी भी बच्चे को अगर कोई भी समस्या होती है किसी भी प्रकार की जामिया मिलिया इस्लामिया के रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर रजिस्टर, रजिस्ट्रेशन करते समय, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक फोन नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कॉल करके आराम से मुझसे बातचीत कर सकते हैं। मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट किस प्रकार से आपको अपलोड करना है। जिस बच्चे ने पिछला जामिया मिलिया इस्लामिया का वीडियो नहीं देखा वो वीडियो जरूर देख लेंगे। उस वीडियो के अंदर मैंने डॉक्यूमेंट्स बता रखे हैं कि जामिया मिलिया इस्लामिया में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं, क्योंकि जामिया मिलिया इस्लामिया जो यूनिवर्सिटी है यह एक ऐसा डॉक्यूमेंट भी मांगती है जो और यूनिवर्सिटी नहीं मांगती। उस डॉक्यूमेंट की चर्चा भी मैंने उसी वीडियो के अंदर कर रखी है, तो फ्रेंड्स आप वो वीडियो जरूर देखें। जिस जिसको वीडियो अच्छा लगा वो एक बार जरूर लाइक कर देंगे, कोई क्वेरी हो तो कमेंट कर देंगे। टेलीग्राम चैनल जो है सभी ज्वाइन कर लेंगे और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। Thank you, thank you so much.